जी वासिल साहब, जैसे बच्चे का मूड या नौजवान जो हमारा तबका है, उनके अगर मूड चेंजिंग होते, रवैये में कोई तब्दीली आती है, फ़ौरन पता चल जाता है कि समथिंग रॉन्ग, कुछ ना कुछ है। तो वही बात सारा ने जो कही कि स्टार्ट में अगर उस प्रॉब्लम का हम सोल्यूशन निकाल लें तो आगे इस वक्त जो मुआशरे में इंतशार का बायस बन रहे हैं हमारे सॉरी टू से हमारी जो यूथ है, वो ये हमें टाइम देखने को नहीं मिलेगा।
बिल्कुल आपने सही कहा। अगर आप मुझे इजाज़त दें, मैं इस हवाले से एक छोटी सी बात सुनाना चाहता हूँ कि पागल खाना था तो वहाँ पे सब मरीज़ थे, तो किसी डॉक्टर का वहाँ पे, बड़े सर्जन का डॉक्टर का वहाँ पे गुज़र था, तो उसने जाके देखा और साथ उसके एक नर्स भी थे जो उसकी हेल्प के लिए थी।
जी जी ज़रूर। ठीक है। हम्म हम्म।
तो देखा एक दीवार के ऊपर एक साहब उल्टे लेटे हुए हैं, लटके हुए हैं।
अच्छा, सही।
तो डॉक्टर ने पूछा इससे क्या हुआ है, ये ऐसा क्यों करा? तो नर्स कहती कि ये ख़ुद को बल्ब समझता और समझता मेरी वजह से सारी रोशनी है। तो डॉक्टर हंस दिया, कहता ठीक है।
सही।
वो गया आगे सारा जाके वापस आए तो नर्स को कहा कि इसे कहें नीचे आ जाए तो मुनासिब नहीं, ऐसे थक जाएगा ऐसे।
हाँ।
तो आगे से वो जवाब देती, आ, सर कह तो दूँ लेकिन फिर रोशनी ख़त्म हो जाएगी।
हाँ,
अब जिसको पता चल जाए, जिसने इलाज करना है फॉर इंस्टेंट फर्स्ट, उसकी अपनी कंडीशनिंग होने वाली है।
बिल्कुल बिल्कुल।
वो नर्स जो ना, जो हमारा हमारे मुआशरे के अंदर, हमारे इर्द गिर्द, हम सब सॉरी टू से in the state of madness हैं, समहाउ इमोशनल मैडनेस हैं, साइकोलॉजिकल मैडनेस है, हमारे बिहेवियर के अंदर मैडनेस है, हमारे बैलेंस रवैये नहीं है।
यस यस। हम्म हम्म हम्म। ऐसे ही है बिल्कुल। हम्म
अगर नहीं यकीन तो आप सड़क पे चले जाइए, ट्रैफिक को ही देख लीजिए, हमारी ट्रैफिक जिससे स्कैटर्ड है, that is outer look of our inner self.
हम्म। हाँ।
हमारे अंदर जो स्कैटर्ड है ना एनर्जीज का और सारी हमारी अपनी कैफियत का, वो बाहर है।
यस यस। हम्म हम्म।
और वो सड़क पे जो गाड़ियाँ स्कैटर्ड है ना, वो उसको किसी तरह का मुआशी मसला नहीं है, सब कुछ होने के बावजूद वो इतना मुंतशिर है।
ऐसे ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो इलाज करने वाला ख़ुद जब बीमार हो तो फिर किसके पास है मसीहा, फिर कौन बने? <laughs> तो बहुत बड़ी तब्दीली की ज़रूरत है और वो तब्दीली कैसे और क्या आएगी? मैं समझता हूँ कि पिछले पाकिस्तान के एक डिकेड में जो पॉलिटिकल इंटॉलरेंस आई ना पाकिस्तान में, इसने नौजवानों को ख़ुसूसी तौर पे बहुत टारगेट किया है और बहुत ज़्यादा किया है।
जी। हम्म हम्म।
और बड़े ख़तरनाक सिचुएशन है साइकोलॉजिकल, हम बड़ी इमरजेंसी सिचुएशन में पहुंच चुका है यूथ हमारा, माफ़ी के साथ उसके अंदर अब्जॉर्ब करना, उसको पेशेंस उसके अंदर ख़त्म हो चुका है, इतना ज़्यादा इस सिचुएशन में हमें बहुत अच्छा ज़रूरत है कि हम आर्ट एंड कल्चर की तरफ वापस आएँ।
ऐसे ही बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म हम्म।
अगर हम आज नहीं आते तो हम बहुत इमरजेंसी स्टेट के अंदर है।
एग्जैक्टली।
आर्ट एंड कल्चर का मैं क्यों बात करता हूँ, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से इंटॉलरेंस बहुत ज़्यादा है।
हम्म हम्म।
उसकी वजह कि हमारे यहाँ जो सियासत है उसने जो रवैये हैं बड़े बाय एंड लार्ज के ऊपर देखें तो तामीरी रवैये होते हैं या तखरीबी रवैये होते हैं।
जी। ऐसे ही।
अब आप अखबार किसी दिन उठा के देख लीजिए, एक लीडरशिप की तरफ से थ्रेट आती कि हम शहर बंद कर देंगे, मार्केटें बंद कर देंगे, बाज़ार बंद कर देंगे, ये सब कुछ बंद कर देंगे।
हम्म हम्म। ऐसे ही।
और फिर दूसरी तरफ से यह होता है जी कि कंटेनर लगा के शहर को ख़ुद बंद कर दिया जाता है। ये जो बंद किया जाना ना, ये सब तखरीब है, ये सोशल टेक्नोलॉजी है।
हाँ।
सोशल टेक्नोलॉजी, रवैयों की टेक्नोलॉजी है कि आप तखरीब है।
हम्म। हम्म। सही।
अब तखरीब क्विक वर्क तो करती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में इसका नुकसान बहुत ज़्यादा है।
हम्म। एग्जैक्टली एग्जैक्टली
अगर आपको तामीर करना ना तो बड़ा सब्र चाहिए आपको, बड़ा तहम्मुल चाहिए, सारी चीज़ें बड़े आराम से काम करना, बड़ा सरमाया, बड़ा वसाइल, बड़ी मेहनत, बड़ा रियाज़त चाहिए होती है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल ऐसे। हम्म।
तो हमें जो ट्रांसफॉर्म हुई ना पॉलिटिकल बिहेवियर है, वो तखरीब का ज़्यादा है।
हम्म।
और फिर हम कहते हैं कि नौजवानों को हम तरबियत तखरीब की करें और फिर तकाज़ा उनसे अमन का करें, ये तज़ाद नहीं, मुमकिन नहीं है।
ओए होए। नहीं, ऐसा ही है, ऐसे ही बिल्कुल।
इसी वजह से हमें जो सोल्यूशन है ना अब, वो आर्ट एंड कल्चर है।
हम्म।
वाई सो अगर आप कोई पेंटिंग फॉर एग्जांपल कोई भी आर्ट प्रैक्टिस करते हैं तो आपको सबसे पहले आपको क्रिएटिव होना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा।
हम्म। जी। सही। बिल्कुल ऐसे ऐसे ही।
तखरीब से आपकी जान छुट गई, आपका रवैया तामीरी हो गया बल्कि तख्लीकी हो गया।
हम्म हम्म।
फिर उसको प्रैक्टिस करने के लिए आपको बड़ा तहम्मुल चाहिए, सब्र के साथ, आराम के साथ, बड़े आराम से।
बिल्कुल ऐसे। हम्म।
फिर आप जब उसको शेप अप करेंगे सुकून से, फिर उसके अंदर हुस्न पैदा करने की कोशिश करें जो कि आपकी अपनी ज़ात का हुस्न है, वो जो बाहर आएगा।
हम्म। बिल्कुल। एग्जैक्टली वही ना कि ये चीज़ें आपके अंदर से आएंगे।
फिर यस, तो ये जब एक फ़र्द की यूँ तरबियत हो सकती है तो मुआशरे की क्यों नहीं हो सकती?
हाँ। क्यों नहीं?
डेफिनेटली वेस्ट में हम देखते हैं तो वहाँ पे मुख्तलिफ आर्ट की तरीके चाहिए जहाँ मुआशरा अगर इतना स्टेबल हुआ है।
एग्जैक्टली हम्म। हम्म।
अब एक और इसका पर्सपेक्टिव वो ये देखना होगा। देखिए एक दौर था बहुत पहले जब इंसानी इर्तिक़ा की बात करते वो सिर्फ दौर था मेथडोलॉजी का कि काम कैसे करने हैं, फसलें कैसे उगानी हैं, आपने खुराक कैसे पैदा करनी है, अपना घर कैसे बनाना है, ये सर्वाइवल था।
ठीक है। हाँ। हाँ। ठीक है।
फिर एक और इर्तिक़ा का सफ़र में आगे बढ़ते हुए आइडियोलॉजी का दौर आया।
हम्म।
मेथडोलॉजी के बाद आइडियोलॉजी की, यहाँ से हम रिच हो गए, हमने आइडियोलॉजी मुख्तलिफ तरह की ज़िंदगी के बारे में समझना शुरू कर दी और मुख्तलिफ तरह की आइडियोलॉजीज़ हैं हमारे पास समझने के लिए ज़िंदगी को।
हम्म। ऐसे। हम्म हम्म।
अब इन दोनों चीज़ों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है, वो तीसरा दौर टेक्नोलॉजी का है।
टेक्नोलॉजी।
टेक्नोलॉजी चूँकि क्विक है, इसने मेथडोलॉजी को भी ओवरकम कर लिया है और आइडियोलॉजी को भी आगे नहीं आने दिया इस हद।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली हम्म।
अब इसने फास्ट होने के नाते इंसान का जो अखलाकी वजूद है, मुआशरे का जो अखलाकी वजूद है, उसको बहुत नुकसान पहुंचा दिया है।
हम्म। हम्म।
अब हमें आर्ट इस वजह से भी प्रैक्टिस करना है क्योंकि उसके अंदर मेथडोलॉजी भी आपको काम करना है और उसके अंदर फ़िक्र आइडियोलॉजी भी है।
ऐसे।
तो आइडियोलॉजी और मेथडोलॉजी के साथ जब आप जुड़ते हैं तो आप अपनी शख्सियत के साथ जुड़ते हैं।
एग्जैक्टली
तो टेक्नोलॉजी को थोड़ा सा आराम दे दीजिए, अपने आप को पहचानने के लिए, अपने साथ जुड़ने के लिए थोड़ा सा आर्ट प्रैक्टिस करवाए बच्चों को बचपन से ही, ताकि उनके जो रवैये हैं वो तामीरी हों।
एग्जैक्टली बिल्कुल अपनी बिल्कुल अपनी पहचान। एग्जैक्टली
और ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में बहुत ज़बरदस्त समाजी समाज के अखलाकी वजूद की बहाली के लिए आर्ट की तहरीकें चलनी चाहिए।
हाँ।
पॉलिटिकल तरीकों की ज़रूरत नहीं है हमें, हमें समाज के लिए आर्ट की और कल्चर की तहरीकों की ज़रूरत है।
बिल्कुल एग्जैक्टली एग्जैक्टली बिल्कुल अपने मुआशरे को बिल्कुल।